हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मुदिता और आप सभी का स्वागत है MuDita IAS WaRriors में। Class 9th की worksheet नंबर 43 आज हम सॉल्व करेंगे, जहां पे हम रिवीजन करेंगे force and laws of motion. ये worksheet आपकी 12 October 2020 के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद ज्ञान एंड जिज्ञासा और मेरे फेवरेट स्टूडेंट यानी कि आप सभी के साथ। Force and laws of motion में हमने क्या-क्या पढ़ा था, आज हम रिकॉल करेंगे, पूरे चैप्टर को रिकॉल एंड रिवाइज करने वाले हैं। सबसे पहले आज जिज्ञासा क्वेश्चन कर रही हैं, ज्ञान ने बहुत क्वेश्चन कर लिए तो आज जिज्ञासा क्वेश्चन करेंगी। ज्ञान, what have you learn so far about the force and laws of motion? तो जैसे कि ये जिज्ञासा पूछ रही हैं, वैसे ही मैं भी आपसे पूछ रही हूँ कि ज्ञान आपने क्या पढ़ा फोर्स से, इस वाले चैप्टर से, और आपने क्या सीखा force and laws of motion से, आप मुझे एक एक करके बताइए। तो अब ये रिप्लाई कर रहे हैं, जिज्ञासा दीदी, I have learn many things about force and laws of motion. वो कह रहे हैं मैंने जो ये आपका चैप्टर है force and laws of motion, इससे बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। I hope आप सभी ने सीखी होंगी। तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले जो हमने चीज़ सीखी है, balance resultant force is zero. जो बैलेंस फोर्स होता है वो ज़ीरो होता है। देखिए मैं एक एक चीज़ को थोड़ा सा आराम आराम से बताऊंगी, समझते जाना। जैसे कि आप क्या हाई फाई करते हैं फ्रेंड के साथ, ठीक है, जैसे यहाँ पे इमेज में दिखाया हुआ है, जब हाई फाई करते हैं और दोनों का हैंड इक्वल होता है तो किसी के एक तरफ नहीं जाता। क्यों? क्योंकि दोनों एक बराबर का फोर्स लगा रहे होते हैं, इसलिए वो क्या हो जाता है, नेट फोर्स। नेट फोर्स मतलब ज़ीरो। अगर किसी बॉडी पे दोनों डायरेक्शन से सेम फोर्स लग रहा होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, नेट फोर्स आपका बेटा कितना होगा, ज़ीरो होगा। अगर दोनों तरफ से टेन न्यूटन टेन न्यूटन का फोर्स लग रहा है तो वो आपस में एक दूसरे को कैंसिल करके क्या कर देता है, ज़ीरो कर देता है। एक चीज हमने ये पढ़ी थी। सारी चीज को थोड़ा थोड़ा सा रिकॉल करते जाएंगे, ठीक है। और अगर कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछेंगे और वीडियो के एंड में आपसे मैं एक क्वेश्चन भी पूछूंगी। Unbalance force resultant force is greater than zero. जो अनबैलेंस फोर्स होता है वो रिजल्टेंट फोर्स से या ज़ीरो से ज़्यादा होता है। हमने दूसरी चीज़ ये पढ़ी थी कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है आपका बेटा वो मूव कब करेगा, मोशन में कब आएगा, जब उस पर हम अनबैलेंस फोर्स अप्लाई करते हैं। यानी जब हम एक साइड में ज़्यादा फोर्स अप्लाई करते हैं तब आपका बॉडी क्या है, आपका ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन में आ जाता है, इसलिए हम उसे क्या बोलते हैं, अनबैलेंस फोर्स। जैसे हमने देखा था रस्सी खींचने वाला खेल, या फिर एक तरफ ज़्यादा फोर्स आपने लगा दिया। इसके अलावा क्या पढ़ा था, इसके अलावा हमने फोर्स की डेफिनेशन पढ़ी है, नहीं पढ़ी है तो आप सीख लीजिए फोर्स की क्या डेफिनेशन होती है। द पुश और pull of an object is called force. किसी भी ऑब्जेक्ट को बेटा आप पुश करते हो, पुल करते हो तो उसे हम क्या कहते हैं, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, फोर्स कहते हैं, जिसकी वजह से उसमें मोशन होता है, वो चलता है। तो यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है। तो अब फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन।
न्यूटन क्यों होती है भाई? तो आप लोग बहुत स्मार्ट हैं। न्यूटन हमारे साइंटिस्ट थे जिन्होंने मोशन के तीनों नियम दिए हैं, तीनों लॉज दिए हैं, तो उनका नाम न्यूटन था, इसलिए हम न्यूटन के लॉ कहते हैं। और फोर्स की यूनिट भी क्या है? न्यूटन। किसी भी चीज़ को नापने की यूनिट होती है ना, जैसे आप सब्जी को नापते हो किसमें? किलोग्राम में नापते हो, इसी तरीके से वेट को नापते हो। तो हमारा जो फोर्स है, फोर्स को हम किस में नापते हैं? फोर्स को हम नापते हैं न्यूटन में, जिसे हम क्या बोलते हैं? एन बोलते हैं। अब वन न्यूटन क्या होगा? देखिए वन न्यूटन क्या होता है, आपका कोई भी क्वांटिटी अगर आप बोला जाए कि वन बताइए तो उसमें सारी चीज़ों की वन रख दो वैल्यू, तो वो वन हो जाता है। One unit of force is defined as the amount of force produce an acceleration one metre per second square of an object in one K G mass. अगर हम किसी बॉडी पे जो फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, वो वन न्यूटन तब होगा जब वो बॉडी वन के जी मास हो और उसमें जो एसिलरेशन हो वो one metre per second square हो, ठीक है, वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर उसमें एसिलरेशन हो, उस बॉडी का वन के जी मास हो, तब जो हम फोर्स लगाएंगे वो कितना होगा? वन न्यूटन होगा। इस तरह आपने और भी सारी यूनिट्स पढ़ी होंगी वन न्यूटन या वन सब्सटेंस के बारे में, जहां आप सारी वैल्यूज़ को वन वन रख दीजिए, ठीक है। इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था बेटा, देखिए हम चैप्टर को अलग से भी करेंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट है कि चैप्टर वाइज वीडियो बनाई जाए, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ब्रीफिंग कर रहे हैं, ठीक है, जिससे आपको worksheet या क्वेश्चन सॉल्व करने में ईजी हो। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, इसके बाद हमने क्या चीज़ पढ़ी थी? न्यूटन के law of motion, first law of motion, second law of motion and the third law of motion, तीनों को हमने पढ़ा था एक एक worksheet में। तो सबसे पहले फर्स्ट लॉ क्या था? Any object remains the state of rest or in uniform motion along a straight line unless compelled to change the state of an applied force. कोई भी बॉडी जो ऑब्जेक्ट है हमारा वो मोशन में है तो मोशन में ही रहेगा, रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, जब तक आप उस पर कोई फोर्स अप्लाई नहीं करते। और फोर्स कैसा होना चाहिए? अनबैलेंस फोर्स, ठीक है, एक साइड में अनबैलेंस फोर्स होना चाहिए, ये हमने पढ़ा था। और इसमें हमने पढ़ा था इनर्शिया। इनर्शिया क्या होती है? इनर्शिया वही होती है tendency to resist the change, मतलब जो जिस पोजीशन में जो ऑब्जेक्ट है वो उसी में रहना चाहता है, उसको हम क्या बोलते हैं? इनर्शिया। जैसे कि आपने देखा था कि बस का एग्जाम्पल, कि आप बस में जब ट्रैवल कर रहे हैं, बस चल रही है तो आप मोशन में रहना चाहते हैं, जैसे बस अचानक से रुकती है तो क्या होता है? सडन ब्रेक लगता है, आप रुक जाते हैं, लेकिन आपकी बॉडी क्या करती है, अब वो मोशन में रहना चाहती है, जिसकी वजह से आपको झटका फील होता है। तो ये क्या था? इनर्शिया था, हमने पढ़ा। इसके बाद हमने सेकंड लॉ ऑफ मोशन पढ़ा था। सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है? The rate of change of momentum of an object is proportional to applied unbalanced force in the direction of मोशन। तो देखिए डायरेक्शन ऑफ फोर्स, तो ये मोमेंटम क्या था, मोमेंटम क्या होता है, P equal to M V, यहाँ पे मास और ये वेलोसिटी होता है, ये हमने पढ़ा था। और इसको हमने पढ़ा था कि जो फोर्स है वो किसके बराबर होता है, मोमेंटम के, यानी एम ए के बराबर होता है। यानी कि आपकी बॉडी पे जितना फोर्स लग रहा है वो किसके बराबर होगा, उस ऑब्जेक्ट के मास और एसिलरेशन के मल्टीपल के बराबर होगा। इसका हमने डेरिवेशन भी प्रूव किया था, ठीक है। अब आपको क्या है, अब आपने पढ़ा था थर्ड लॉ ऑफ मोशन जो बहुत ही इंटरेस्टिंग था। तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है, to every action there is an equal and opposite reaction and they act on two different bodies. किसी भी बॉडी पे इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन लगता है, मतलब आप किसी बॉडी पे जो फोर्स लगाते हैं उतना ही फोर्स वो बॉडी आप पे इम्प्लाई करती है। तो ये हमने थर्ड लॉ पढ़ा था, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग है। इसके बाद अलावा हमने पढ़ा था law of conservation of momentum. Last worksheet में आपको रिकॉल होगा law of conservation of momentum, जहाँ पे हमने पढ़ा था कि total momentum of the system where there is external force remains constant, यानी जो हमारा एक्सटर्नल फोर्स होता है वो कांस्टेंट रहता है, जिसमें हमने एक इक्वेशन पढ़ी थी कि M A U A plus M B U B equal to M A V A plus M B U V B, यानी हमने मोमेंटम के फॉर्म में एक पढ़ा था कि जो उस किसी भी ऑब्जेक्ट का इनिशियल वेलोसिटीज़ और फाइनल जो वेलोसिटीज़ होगी उसका मास से मल्टीपल जो होगा वो इक्वल होगा, यानी जितना उसमें मोमेंटम टकराने से पहले था उतना ही मोमेंटम टकराने के बाद होता है। ये law of conservation of momentum है। इसके बाद हमने थोड़ा सा ये पढ़ा था, देखिए कुछ एग्जांपल्स आपको दिखाए हैं कि जैसे बॉल कैच करते हैं तो ये सेकंड लॉ का एग्जांपल है, टायर पे मारते हैं और टायर रस्से, ये वाला गेम आपने खेला होगा कई बार बच्चों ने, किस पे आप मारते हैं तो ये टायर आगे आगे घूम के जाता है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन का एग्जाम्पल है, ठीक है। और ये इस तरीके से कील गाड़ते हैं, ये फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन का एग्जाम्पल है। तो ये अलग अलग तरीके के एग्जाम्पल आपको रिकॉल कराए हैं। अब देखिए आज आपको फाइव क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहले डिफाइन वन न्यूटन करना है, वन न्यूटन फोर्स आपको डिफाइन करना है। What is the SI unit of momentum and the force, ये आपको बताना है एसआई यूनिट दोनों की। थ्री लॉ ऑफ मोशन आपको लिखने हैं। इसके बाद राइट टू एप्लीकेशन, दो एप्लीकेशन, एप्लीकेशन का मतलब होता है बेटा यूज, ठीक है, आपने जो आपकी रियल लाइफ में यहाँ कहाँ पे आपने देखा है, और डिफाइन इनर्शिया करनी है आपको। चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं। उससे पहले आप मुझे ये बताइए, इस चैप्टर में आपको तीनों लॉ में से सबसे अच्छा और इंटरेस्टिंग लॉ कौन सा लगा और कौन सा लॉ आपको समझ में आया?
फर्स्ट क्वेश्चन में बोला है डिफाइन वन न्यूटन फोर्स, तो आप लिखेंगे one newton is the force needed to accelerate one kilogram of mass at the rate of one metre per second square in the direction of applied force. Direction of applied force में अगर आप वन न्यूट वन एसिलरे जो एसिलरेशन है वो वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ठीक है, और जो मास है वो भी बेटा क्या होता है, वन किलोग्राम होता है, तो आपका फोर्स क्या होता है, वन न्यूटन होता है। क्वेश्चन टू में आपसे बोला है what is the SI unit of momentum and the force, तो इसमें आप क्या बोलेंगे, the SI unit of force is newton. आपको पता है फोर्स की यूनिट न्यूटन है और सिंबल क्या है, एन। और the SI unit of momentum is measured in kilogram metre per second. Momentum की यूनिट क्या होती है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, जिसको हम ऐसे भी लिखते हैं किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। तो ये आपका आंसर वन और टू हो गया। टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड करा दिया जाता है, तो वीडियो से आप समझिए और टेलीग्राम से जाके आराम से कर सकते हैं, ठीक है। ये नहीं कि वीडियो में ही पोस्ट करके लिखने में लगे हुए हैं, पहले समझ लो। ये हो गया आंसर वन और टू। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है, state three laws of motion. तीनों लॉ यहाँ पे आपको बताने हैं। The three laws of motion are as follows. Number one, Newton first law of motion states that an, an object at rest remain at rest and an object in motion remain in motion with the same velocity unless acted upon an unbalanced force. कोई भी ऑब्जेक्ट पे बेटा आप फोर्स लगा रहे हो तो वो अगर मोशन में है तो मोशन में रहेगा और रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, जब तक आप उस पर अनबैलेंस फोर्स नहीं लगाते। सेकेंड लॉ क्या कहता है, the second law of motion states that the rate of change of momentum of an object is proportional to the applied unbalanced force in the direction of force. तो rate of change of momentum हमारा बराबर होता है फोर्स एंड टू द एक्सेलरेशन, यानी F equal to M A होता है हमारा second law of motion. What is the third law of motion? The third law of motion states that for every action there is an equal and opposite reaction. ठीक है, हर चीज का equal and opposite reaction होता है। तो ये आपके तीनों लॉ हो गए, ये आपका आंसर नंबर थ्री हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में बोला है write two application of second law of motion. Second law of motion की दो एप्लीकेशन आपको बतानी है, तो आप लिखेंगे two application of second law of motion are as follows. Number one, when we kick a ball we exert force in a specific direction. आप जब किसी भी बॉल को किक करते हैं, ठीक है, कोई सी भी बॉल हो सकती है, फुटबॉल हो सकती है, ठीक है, अलग अलग टाइप की बॉल, तो आप उसमें फोर्स लगाते हैं एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में। जब आपने किक किया तो इस बॉल में इस डायरेक्शन में आपने फोर्स लगाया, which is direction in which it will travel. जहां फोर्स लगाएंगे उसी डायरेक्शन में बेटा बॉल ट्रेवल करेगी। In addition the stronger the ball is kicked the stronger the force we put it and the further away it will travel. तो आप जितना ज़्यादा फोर्स लगाते हैं बेटा, आपकी बॉल उस डायरेक्शन में उतनी ज़्यादा ही मूव करती है।
इसके अलावा नंबर टू है, टू एग्जाम्पल है इसका, it is easier to push an empty cart in supermarket than it is push to loaded one. ये वही है, सेकंड लॉ का मतलब क्या होता है, F equal to M A. जितना ज़्यादा मास होगा, ठीक है, उतना ज़्यादा ही इस बॉडी पे फोर्स लगाना पड़ेगा। तो वो कह रहे हैं कि जो आपका ठेला होता है ना मार्केट में, आप देखो खाली ठेला ले जाना ज़्यादा आसान होता है इन कंपेरिजन टू भरा हुआ। सब्जी का एक भरा ठेला होगा तो वो ज़्यादा टाइम लगेगा, क्यों, उसका मास ज़्यादा होगा इसलिए उस पर फोर्स भी ज़्यादा लगाना पड़ेगा। More mass required for more acceleration, ज़्यादा मास की ज़रूरत, ज़्यादा मास होगा तो उस पर ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत होगी। इसके बाद आपसे क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा है, डिफाइन इनर्शिया। तो the natural tendency of an object to resist in change in their state of uniform motion और of rest is called inertia. ये टेंडेंसी कि कोई भी वस्तु अगर मोशन में है तो मोशन में रहना चाहती है, रेस्ट में है तो रेस्ट में रहना चाहती है, क्या कहलाती है, इनर्शिया कहलाती है। आंसर नंबर फोर एंड फाइव हो गया, दोनों का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लो, अभी तक नहीं ज्वाइन किया है क्योंकि उस पर और भी चीज़ें आगे प्रोवाइड कराई जाएंगी। सो गाइज, यहाँ पे हमने worksheet 43 इस हफ्ते की पहली worksheet सॉल्व कर ली है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो आपका क्वेश्चन ऑफ द डे ये है कि न्यूटन के जो थर्ड लॉ है, न्यूटन का थर्ड लॉ क्या कहता है, every action has equal and opposite reaction. इसका मुझे आपको दो एग्जाम्पल बताना है, रियल लाइफ एग्जाम्पल जो आपने आसपास देखा होगा, इक्वल एक्शन एंड रिएक्शन का। फटाफट से कमेंट करके बता दो, जिसका कमेंट सबसे प्यारा लगेगा उसे मैं पिन करूंगी। सो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में।